हेलो वियर्स, विल्कम टू माई चैनल हैवे गाइड आज हम लग इस सेशन में चर्चा करेंगे कि क्लेक्जिल पेमेंट के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं फ्लेक्सबिल पेमेंट में चार कंपोनेंट होते हैं, सब्ग्रेट, सब्बेस कोर्स, बेस कोर्स और सर्फेस कोर्स या सर्फेस कोर्स को यह भी कह सकते हैं वेरिंग कोर्स तो यह चार कंपोनेंट होते हैं तो हम एक ही करके उसके बारे में जानकारी करेंगे कि सब्ग्रेट क्या होता है, सब्वेस कोर्स क्या होता है, सब्वेस कोर्स क्या होता है, सब्वेस कोर्स या वेरिंग कोर्स क्या होता है सब्ग्रेट सब्ग्रेट क्या होता है, यह सबसे बॉटम लेयर होती है या कह सकते हैं कि यह क्लेजबिल पेमेंट का एक प्रखार से फांडेशन होता है सब्रेट का जो लोड है वो दिप्थ कम होने से वो कम होता चला जाता है तो वैसे सब्रेट का जो टॉप लेयर होता है वहाँ पे इस्ट्रेश जादा होता है जो बॉटम लेयर होता है उसमें इस्ट्रेश थोड़ा कम होता है तो एक प्रकार से सब्रेट ही फांडेशन है अगर सब्रेट सही नहीं रहेगा तो पेमेंट कभी भी डुरेबिल नहीं रहेगा जैसे मतलब अगर foundation नहीं खराब है तो सब कुछ खराब रहेगा सब बेस कोर्स तो सब बेस कोर्स क्या है ये लोट को distribute करता है सब ग्रेट में वो अब लोट को ट्रांसफर करता है और सब बेस कोर्स में generally JSB layer होता है और वो Danish layer के रूप में भी काम करता है और वो बेस और वेरिंग कोर्स को support करता है बेस कोर्स क्या है बेस कोर्स क्या है जो सब बेस कोर्स के मुलेटली ऊपर जो कोर्स आता है वो बेस कोर्स खेलाता है और ये एक additional strength देता है pavement को और बेस कोर्स में जादा तर WBM या WM या कोई stabilize layer डाली जाती है और ये just wearing कोर्स से नीचे का layer होता है या कोर्स होता है surface कोर्स या wearing कोर्स तो surface कोर्स क्या होता है वो traffic load kit direct contact में आता है और generally ये witness concrete होता है और इसका main काम क्या होता है ये smoothness या surface riding provide करता है drainage provide करता है और अगर extra water आ गया है तो उसको वो drain off करता है और ये इतना tough होता है कि वो सारे load को वो bear करता है तो जो surface कोर्स होता है वो generally witness layer होता है तो traffic का पूरा दार्वमदार जो है वो surface कोर्स पे होता है तो ये चार पेकार के payment होते हैं subgrade, subbase course, base course, surface course या wearing course तो आसा करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो thank you for watching my video कर दो